फ्रेंड्स, हम सभी लोग Recycling के बारे में जानते हैं। हम अपने पुराने न्यूज़पेपर्स, पुरानी बॉटल्स, पुराना लोहा, जो भी चीज़ पुरानी होती है उसको scrapdealer यानी कि रद्दी वाले को हम बेच देते हैं उन सामान को नया बनाने के लिए। इसको Recycling कहा जाता है, इसको सभी लोग जानते हैं। और बचपन से हमें किताबों में भी इस तरह की चीज़ें बताई गई हैं। हमारे बड़े लोग भी हमेशा हमें यही समझाते हैं कि हमें Recycling करनी चाहिए। Recycling मतलब कोई भी आपके पास ये पुरानी बुक है जिसको आप यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप इसको रद्दी वाले को सेल कर सकते हैं। इसको फैक्ट्री में जाकर दोबारा से री रिसाइकल करके एक नया प्रोडक्ट बना दिया जाता है। इससे फ़ायदा ये होता है कि एक तो चीज़ें सस्ती सस्ती हो जाती हैं, दूसरा ये कि पॉल्यूशन नहीं बढ़ता। लेकिन मैं आपको ये रद्दी वाला प्रोसेस समझाने के लिए नहीं आया हूँ, मैं आपको एक अनोखी चीज़ बताने आया हूँ। क्या आपको मालूम है Recycling का प्रोसेस God ने हमारे अंदर डाला हुआ है, और वो इसलिए डाला हुआ है ताकि हम बोर ना हो जाएं, हमारी जो लाइफ है वो बिल्कुल बोरिंग नीरस ना हो जाए। चलिए देखते हैं। कभी-कभी आपके पास या आपके साथ ऐसा होता होगा कि आप बैठे हुए हैं और अचानक से आपके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। उस वक्त ऐसी कोई बात नहीं हुई होती है कि जिस पर आपको हंसी आए या खुशी महसूस हो, लेकिन अचानक से आपको कोई पुरानी बात याद आ जाती है जिसकी वजह से आप दोबारा से हंस पड़ते हैं। ऐसे ही कोई आपके आपके सामने कोई आपका दोस्त बैठा हुआ, वो अचानक से मुस्कुरा पड़ता है। आप उससे कहते हैं क्या हुआ, वो कहता है कि अरे नहीं यार, मुझे एक पुरानी बात याद आ गई। This is recycling. ये Recycling का कॉन्सेप्ट God ने हमारे अंदर डाला हुआ है, क्योंकि हम तो खुश रहना चाहेंगे नहीं, इसलिए God ने सोचा कि चलिए पुरानी बातें याद दिलाकर ही इसे खुश कर देते हैं। बने रहिए P2Motivation के साथ और Recycling of happiness चलाते रहिए इसी तरह अपने लिए, दूसरों के लिए, इस दुनिया के लिए और उसके लिए जो हमें बनाने के बाद हमेशा खुश रहना देना चाहता है और ये चाहता है कि हम उसे हमेशा खुश दिखाई दें। तो कम से कम कहते हैं ना, भगवान के लिए ऐसा कर दो, तो प्लीज़ अपने लिए ना सही, भगवान के लिए तो खुश रहो, batisi दिखाते रहो, P2Motivation के साथ जुड़े रहो, subscribe करो अपने लिए, अपनों के लिए और।